हाय गाइस, व्हाट्सअप, कैसे हो आप सभी लोग? I hope all doing well. तो आज हम लोग चर्चा करेंगे, बहुत दिनों से आप लोग मैसेज कर रहे थे कि सर सिलेबस और स्ट्रैटेजी बता दो bpsc tre 3.0 even 4.0 की भी। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि बिहार में धमाधम बिल्कुल धड़ाके से एकदम वैकेंसी आ रही है, है ना, भर भर के वैकेंसी आ रही है। तो इंग्लिश का सिलेबस आज हम लोग डिस्कस करेंगे जनरल पेपर का। जनरल पेपर की बात करें मतलब कि 1 टू 5, 6 टू 8, 9 टेंथ और 11 ट्वेल्थ, इसमें क्या आता है, कितने नंबर का आता है। और इसके अलावा जो लोग इंग्लिश से फिल कर रहे हैं फॉर्म, उनमें 6 टू 8, 9 टेंथ, 11 ट्वेल्थ, उसका भी हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या आने वाला है और कितने मार्क्स का आने वाला है। तो चले हम लोग शुरू करते हैं। तो चले भैया स्टार्ट करते हैं syllabus and strategy BPSC TRE English के बारे में। तो अभी यहाँ पे हम लोग क्या बात करेंगे, अभी यहाँ पे बात करने वाले हम लोग जनरल पेपर की। किसकी? जनरल पेपर की। भाई जनरल पेपर की बात करें तो आपका कोई भी लेवल हो, चाहे आपका 1 टू 5 वाला लेवल हो या 6 टू 8 वाला हो, ठीक है, या फिर 9 टेंथ वाला हो, या फिर 11 ट्वेल्थ। जैसा कि लास्ट क्लास में, मतलब लास्ट पेपर में आपका पूछा गया था, उसके अकॉर्डिंग अगर हम लोग लें तो जनरल पेपर में जो आपका 30 नंबर का आ रहा है, जो आपका 30 मार्क्स का आ रहा है, उसमें जो बाइफर्केशन है, जो पेपर में देखने के लिए मिला है, उसमें 8 क्वेश्चन आपके इंग्लिश में मिलेंगे और 24 क्वेश्चन हिंदी में मिलने वाले हैं। यही तो है, ठीक है। 8 क्वेश्चन हिंदी इंग्लिश में मिलेंगे और 24 क्वेश्चन हिंदी में, ठीक। तो अब हम लोग बात करेंगे यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं, इंग्लिश की बात कर रहे हैं, जनरल पेपर की। ये आपका हिंदी हो गया। अब इंग्लिश की बात करें तो क्या पूछा गया है, किस किस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए हैं वो मैं आपको बता देता हूं। तो भाई यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो भाई यहाँ पे आप लोगों को सबसे ज्यादा इसमें क्या आर्टिकल पूछा गया है। आर्टिकल, आर्टिकल मतलब यहां जनरल इंग्लिश की बात करें तो बहुत स्पेसिफिक टॉपिक नहीं आए हुए हैं, सिनोनिम एंटोनिम ये सब उनको पूछना चाहिए, या फिर इसके अलावा और भी टॉपिक पूछना चाहिए जो कि नहीं आए। यहाँ पे आर्टिकल से पूछे गए क्वेश्चन लगभग 3-4 क्वेश्चन मान के चलो आर्टिकल के ही पूछ लिए गए, मान लो 3 क्वेश्चन आर्टिकल के आर्टिकल के पूछ लिए गए। अब इसके बाद ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन पूछ लिया गया है। किससे भाई? ब्लड रिलेशन से क्वेश्चन। ब्लड रिलेशन से 3-4 क्वेश्चन या 2-3 क्वेश्चन, मान लो 3 क्वेश्चन पूछ लिए गए, तो 3 3 6 ऐसे हो गए। 2 क्वेश्चन आपके जीके जीएस वाले भी इसमें डाल देते हैं कि बताओ सीजन के बारे में, जैसे कि मान लो आ, कि इसके बाद क्या आएगा, रेनी सीजन के बाद क्या आएगा, है ना, या फ्राइडे डे वाला पूछ लेते हैं कि बताओ कि फ्राइडे के पहले क्या आएगा, इस तरह के क्वेश्चन जो कि बिल्कुल नॉर्मल होते हैं, कोई भी लोग, कोई भी बच्चा यहाँ पे कर सकता है। कहने का सेंस है कि यहाँ पे one two five six two eight nine tenth eleven twelfth में आठ क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे वो इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि आपको बहुत ज्यादा बर्डन नहीं लेना है इस तरीके से। और मैं यहाँ पे, यहाँ पे ये सारे टॉपिक आपको करवाऊंगा, ठीक है, यहाँ पे टॉपिक करवाऊंगा। इवन मैं और भी चीजें करवा रहा हूं, जैसे कि आर्टिकल के अलावा हो सकता है कि इस बार नाउन से पूछ ले, प्रोनाउन से पूछ ले, तो ये भी टॉपिक मैंने डाले हुए हैं, टॉपिक मैं आपको करवा रहा हूं जनरल पेपर और हाँ जनरल पेपर के लिए, ठीक है। हम्म, चाहे आपका वन टू फाइव हो पीआरटी का, सिक्स टू एट हो, नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ। तो ये आपको बात समझ में आ गई कि सभी लेवल पे आठ नंबर का जो आठ क्वेश्चन आने इसमें इस तरीके से पूछे गए हैं पिछले पेपर में और इसी तरीके से हम लोगों को करने हैं। अच्छा, हम लोग अब बात करते हैं, खास बात करते हैं। पहली बात तो आप लोगों ने अगर टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किया तो ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम है शरद गुप्ता pw Teaching Wallah, आगे की तैयारी के लिए इसको सर्च करोगे तो आपको पता चल जाएगा, वहां पे ज्वाइन कर लेना। S H A R A D G U P T A P W teaching Wallah, इसको आप सर्च करिएगा। फिर हम लोग बात कर रहे हैं, भाई कुछ लोग पूछ रहे थे कि सर स्टेट टेट और इसके लिए बता दो क्या कोई कोर्स वोर्स है क्या, तो भाई यहाँ पे ये दिया गया है, चाहे तो इसको आप ले सकते हैं, ये जनरल पेपर बैच के लिए दिया गया है, ठीक है। हाँ, इंडिविजुअल ये सारी चीजें इसमें लिखी हुई है, सारी इंफॉर्मेशन इसमें लिखी है। TRE 3.0 नियुक्ति batch one two five six two eight nine tenth eleven twelfth, ये सभी सब्जेक्ट के लिए इसमें जो जो सब्जेक्ट आपका हो, जो जैसा हो, यहाँ पे सब लिखा है। ज्यादा जानकारी के लिए आप यहाँ पे कॉल कर सकते हो, ठीक है। तो ये बहुत सारे लोग पूछ रहे थे तो इसी वजह से सोचा मैंने बता दूं। नेक्स्ट चलते भाई, अब हम लोग बात करते हैं लाइन वाइज सिक्स टू एट में इंग्लिश का पोर्शन कैसा आता है, फिर बात करेंगे हम लोग नाइन टेंथ में कैसा आता है, फिर इलेवन ट्वेल्थ में कैसा आता है। तो भाई सिक्स टू एट की हम लोग बात करें, यहाँ पे सिक्स टू एट की बात करें, BPSC TRE six to eight की इंग्लिश की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं भाई? इंग्लिश की बात कर रहे हैं। <laughs> तो इंग्लिश पूछी जाती है कितने नंबर की? इंग्लिश पूछी जाती है एट्टी मार्क्स की। कितने नंबर की? एट्टी मार्क्स की, अस्सी नंबर की, ठीक है। अस्सी नंबर की इंग्लिश पूछी जाएगी। अस्सी नंबर में कैसे डिवाइड किया गया है, तो पैसेज जो पूछे गए हैं, जो अभी तक आपके एग्जाम आए हुए हैं उसके अकॉर्डिंग पैसेज आपका पच्चीस मार्क्स का पूछा गया था लास्ट एग्जाम, और ग्रामर वोकैब्स जो है वो कितने मार्क्स की पूछी गई है, तो वो आपकी पचपन नंबर की पूछी गई है। कितने नंबर की? पचपन नंबर की, फिफ्टी फाइव। ग्रामर और वोकैब को मिला लें। मतलब कि कुछ लोग कह रहे थे कि सर क्या इसमें लिटरेचर आएगी, तो लिटरेचर इसमें नहीं पूछी गई थी, सिक्स टू एट वाले में लिटरेचर नहीं पूछी गई थी, ठीक है। तो इसको आप लोग ध्यान रखें, कितना करना है, पच्चीस मार्क्स का पैसेज करना है और ग्रामर और वोकैब से आपको ये पचपन मार्क्स से करना है, तो टोटल मिलाकर के अस्सी बन जाएगा। यहाँ पे कौन कौन से मैं टॉपिक कराने वाला हूं आपको इस वाले बैचेस में, तो जैसे सिलेबस है आपका noun, pronoun, adjective, verb. Verb में दो चीजें, verb basic, verb advance, adverb, preposition, conjunction, article. इसके अलावा टेंस, Subject verb agreement, active and passive voice, direct indirect, the sentence with practice, clauses with practice, phrasal verb, one word substitution, idiom phrase, synonym, antonyms. ठीक है, ये आपको मैं पूरा कराने वाला हूं, ये सब चीजें मैं आपको पूरा कराने वाला हूं। क्लियर है? हाँ, जो कि आपका सिलेबस में है। फिर इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, तो इसके अलावा एक चीज और करेंगे, वो क्या करेंगे, कॉम्प्रिहेंशन। इसके अलावा जो कि यहाँ पे नहीं दिया गया है वो करेंगे कॉम्प्रिहेंशन, कॉम्प्रिहेंशन, ठीक है, उसकी भी प्रैक्टिस मैं आपको करवाऊंगा। तो पूरा ये कंप्लीट सिलेबस मैं आपको करवाने वाला हूं, यही आपका सिलेबस है सिक्स टू एट का। अब हम लोग बात करते हैं भैया नाइन टेंथ की। तो BPSC नाइन टेंथ की बात करें, टीआरई नाइन टेंथ की बात करें, तो इंग्लिश आपका फिर से वही अस्सी नंबर का आना है। इसमें कैसे बाइफरकेट किया गया है, तो इसमें ऐसे बाइफरकेट किया गया है कि पैसेज फिर से आपका पच्चीस नंबर का आएगा इसमें, और ग्रामर आएगी चालीस नंबर की, ठीक है। हाँ, फिर से एक बार देख ले भाई कितने मार्क्स हो गए, पच्चीस और चालीस कितने हो गए, सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव। और जो इंग्लिश लिटरेचर आएगी वो कितने की आएगी, पंद्रह नंबर की, पंद्रह नंबर की इंग्लिश लिटरेचर आएगी, ठीक है। टोटल हम लोग करें तो अस्सी नंबर हो जाएंगे, पच्चीस, चालीस और पंद्रह। देखो ग्रामर में कौन कौन से चीजें पूछी गई हैं इसमें, लास्ट एग्जाम में भी एरर दस नंबर की पूछी गई है, फिल इन the blanks पांच नंबर की, प्रीपोजिशन पांच नंबर का, बीस नंबर अदर से आए हुए अदर टॉपिक से, ग्रामर से और हाँ ग्रामर से और वोकैब से, ठीक है, ग्रामर और वोकैब से, जैसे कि जिसमें idiom phrase, one word substitution, ये सारी चीजें आ जाएंगी, ठीक है भाई। इंग्लिश यहाँ पे देख लो, ये सारे टॉपिक जो रहेंगे वो सब मैं आपको कराने वाला हूँ कोर्स में, और यही सब आपके पूछे जाएंगे, पूरी ग्रामर और वोकैब के टॉपिक, पूरी ग्रामर और वोकैब, ये यहाँ पे वोकैब का स्टार्ट हो गया, ये यहाँ पे वोकैब का स्टार्ट हो गया। इसके अलावा इंग्लिश लिटरेचर में जो भी चीजें हैं, इंग्लिश लिटरेचर में जैसे कि यहाँ पे लिटरेरी टर्म्स हो गए, यहाँ पे आपका, ठीक है, ये सब मैं आपको कराने वाला हूँ। अब इसमें क्या चलेगा, इंग्लिश लिटरेचर जैसे कि आपको मैं नाइन्थ का कराऊंगा यहाँ पे, और यहाँ पे टेंथ का कराऊंगा, नाइन्थ और टेंथ का, एस टी ई टी का खासकर ध्यान में रखते हुए। कुछ लोग कह रहे थे सर यहाँ से प्रश्न नहीं आ रहे, भाई प्रश्न यहीं से सब आ रहे हैं, पंद्रह नंबर में यही आप कवर भी कर पाओगे इतने दिन में। नाइन टेंथ का जो भी है एस टी ई टी का वो हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे लिटरेचर में, जो भी इंपॉर्टेंट चीजें रहेंगी, ठीक है। बाकी ग्रामर, वोकैब और इसके अलावा पैसेज भी, इसके अलावा पैसेज भी, पैसेज का मतलब आपका कॉम्प्रिहेंशन जैसे कह सकते हो। क्लियर है भाई? तो ये आपका किसका हो गया, ये BPSC TRE नाइन टेंथ का हो गया इंग्लिश का पूरा सिलेबस, ठीक है। अब बात करते हैं भाई BPSC इलेवन ट्वेल्थ की बात कर लेते हैं, कुछ लोग इसकी भी तैयारी कर रहे होंगे। तो इलेवन ट्वेल्थ में क्या डिफरेंस है, यहाँ पे डिफरेंस मार्क्स में तो नहीं है, अस्सी मार्क्स का यहाँ पर भी पूछा जाएगा। पैसेज यहाँ बीस नंबर का पूछा गया था लास्ट टाइम भी। ग्रामर और वोकैब से जो क्वेश्चन थे वो थे पच्चीस, और लिटरेचर के यहाँ पे कुछ क्वेश्चन बढ़ा दिए गए, मतलब कि पैंतीस नंबर का लिटरेचर यहाँ पूछा गया।
ग्रामर वोकैब आपका वही सब आना है जो मैंने आपको पहले बताया, ये सारा ग्रामर का और ये आपका वोकैब का। इसके अलावा लिटरेचर, लिटरेचर यहाँ पे नाइन टेंथ की नहीं पूछी जाएगी, नाइन टेंथ तो आप कर सकते हो कर, करना हो तो, नहीं तो लिटरेचर यहाँ पे लिटरेरी टर्म्स और इसके अलावा इलेवन ट्वेल्थ का जो लिटरेचर है वो आपको यहाँ पे करना पड़ेगा एस टी का, ठीक है। एस टी को फोकस में आधार रख, रख करके पुराना पेपर भी आप देख सकते हो, उसके अकॉर्डिंग कर सकते हो, ठीक है भाई। तो समझ गए बाइफर्केशन कैसे कैसे यहाँ पे क्या क्या चीजें आनी है, ठीक है। हम्म, अब बात करते हैं कि स्ट्रैटेजी कैसे करोगे, स्ट्रैटेजी कैसे होगी, ठीक है। क्या स्ट्रैटेजी, स्ट्रैटेजी आपकी यहाँ पे अगर हम लोग बात करें जैसे कि bpsc 3.0 और 4.0 की, तो भाई 3.0 जो है आपका मार्च में स्टार्ट हो जाएगा, आपको पता है, है ना, छह के बाद से, छह तारीख के बाद से जो भी डेटें आई हैं, मतलब एक तरीके से मार्च में स्टार्ट हो रहा है। अभी आपके पास पूरा फरवरी भर बचा हुआ है, ठीक है, और मार्च में कुछ दिन बचे हुए हैं। इसी में आपको इतने दिनों में आपको पूरी तैयारी करनी है, मैं एक महीने मान लेता हूं। फोर पॉइंट जो ओ होगा bpsc TRE का, वो आपका बोला गया है कि अगस्त में होने की संभावना है, ठीक है, अगस्त में होगा जाकर के ये। तो इसके लिए तो टाइम है अभी आपके पास, मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अभी टाइम है, लेकिन इसके लिए आपका टाइम नहीं है। तो मैं तो यही कहूंगा तैयारी के लिए आप क्या करें, तैयारी के लिए एक शॉर्ट और क्रिस्प तरीका यही है कि आप तो कोर्स में आ जाए तो ज्यादा बेहतर है, ठीक है। चार दस आपकी बुक पढ़ने से अच्छा है कि आप तो कोर्स ज्वाइन कर लो। अगर फिर भी नहीं ज्वाइन कर पाते तो आपको क्या करना पड़ेगा, ग्रामर अच्छी बुक से, किसी भी अच्छी बुक से, जैसे नीतू सिंह हो गई है ना, इससे पढ़ सकते हो, और भी बहुत मार्केट में बुक आती हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो वोकैब्स एसपी बख्शी से, लेकिन इसमें टाइम बहुत लग जाएगा, एक महीने में आप नहीं कर पाओगे इफ आई स्पीक ट्रूथ। तो इससे अच्छा है कि शॉर्ट तरीका अपनाओ, एक महीने में आप ज्वाइन करके यहां से सफलता पाएं। लास्ट टाइम बहुत सारे बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, आपको पता ही है। और भी आपको कोई जानकारी लेनी है तो यहां से आप क्या कर लो, यहाँ पे, हाँ, यहाँ पे आप कॉल करके पूछ सकते हैं। क्लियर है? बाकी कोई भी क्वेरी हो आप लोग कमेंट करिएगा। तैयारी से रिलेटेड मैंने आपको बता दिया, वोकैब के लिए आप एसपी बख्शी ले सकते हो, ग्रामर के लिए नीतू सिंह ले सकते हो, इन दोनों का कॉम्बो आपका मिल जाएगा। लिटरेचर के लिए नाइन टेंथ का जो भी आपको एस टी का मिले, एस टी का मिले वो पढ़ें। इलेवन ट्वेल्थ के लिए इलेवन ट्वेल्थ वाला लिटरेचर पढ़ें, एस टी का फोकस करके, ठीक है। पैसेज के लिए आपके बहुत सारे कोई भी पैसेज उठा करके आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जुड़े रहिए मेरे साथ, और मेरी रोज क्लास चलती है यूट्यूब पर भी मैं प्रैक्टिस कराता हूँ पाँच बजे, आप लोग जरूर जुड़े Teaching Wallah पे। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.